हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSC circle. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे यूपीएससी 2020 test series, ठीक है। और ये Vision IAS की टेस्ट सीरीज है, टेस्ट सीरीज नंबर सिक्स का ये सेकेंड पार्ट है, इसका फर्स्ट पार्ट भी आ चुका है और ये हिस्ट्री की टेस्ट है, ठीक है। और इससे पहले हम लोगों ने ज्योग्राफी पॉलिटी की भी टेस्ट सीरीज सॉल्व कर ली है, ठीक है। इसके साथ साथ जो इसके फुल जीएस के टेस्ट आते हैं, ठीक है, 24 से 38 तक, वो सारे हम लोगों ने सॉल्व कर लिए हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में जाएँ और उसमें आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे जो आपको आप वहाँ से देख सकते हैं। और अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो मेरा टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ है, ठीक है, उसे ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आपको इसका मतलब पीडीएफ भी मिल जाएगा, वहाँ कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। और गाइस थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए और मतलब इसको वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है, अगर अच्छा लग रहा है आप लोगों को, ठीक है। तो चलते हैं 51 क्वेश्चन नंबर पे। इसमें कहा गया है कि 18वीं 19वीं शताब्दी में अंग्रेजों द्वारा राज्यों या साम्राज्यों की विजय के विजय को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो फर्स्ट है बंगाल, सेकंड है मराठा, थर्ड है मैसूर और पंजाब फोर्थ है। तो इसमें देखो सबसे पहले जो ये बंगाल का इन्होंने अधिग्रहण किया था, जो 1700 आपको देखने को मिला था पैंसठ की जो ये इलाहाबाद की संधि हुई थी उसके अंतर्गत। और ये जो फिर मराठा साम्राज्य की बात करें तो ये एंग्लो मराठा जो थर्ड वार्ड हुआ था 1818 में, ठीक है, 1818 में हुआ था, उसके संबंध में 1818 में हुआ था जो एंग्लो मराठा वार, ठीक है। उसके बाद इसका विलय हो गया था। और ये जो आपको देखने को मिलेगा मैसूर की बात करें तो ये 1799 में जो टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी मैसूर के थर्ड वार में, मैसूर थर्ड फोर्थ वार्ड में, ठीक है, उसमें इनको विलय कर लिया गया था। और ये भी पंजाब राज्य था, ठीक है, इसको आपको देखने को मिले था, ये 1849 में इसका विलय किया गया था। तो हमारा जो अगर क्रम में बात करें तो 1765 और 1799, तो हमारा फर्स्ट थर्ड एंड आ जाएगा हमारा सेकेंड फोर्थ, तो फर्स्ट थर्ड सेकेंड फोर्थ, ठीक है, तो हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 52। इसमें कहा गया कि कर्नाटक युद्धों के संदर्भ में संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि प्रथम कर्नाटक युद्ध, जो प्रथम प्रथम और तृतीय कर्नाटक युद्ध वर्चस्व हेतु यूरोपीय संघर्ष का भाग थे, और जबकि दूसरा कर्नाटक युद्ध स्थानीय कारकों का कारण हुआ करता था, ठीक है। सेकंड है कि तृतीय कर्नाटक युद्ध पेरिस की संधि और भारत में सर्वोच्च शक्ति के रूप में अंग्रेजों की स्थाप जो अंग्रेजों की स्थापना का सम, के समाप्त मतलब साथ समाप्त हो गया था, ठीक है, जो उनकी सर्वोच्च शक्ति थी पेरिस की संधि के साथ तीसरे कर्नाटक युद्ध में। तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, ठीक है, क्योंकि जो ये कर्नाटक युद्ध आपको देखने को मिले थे, ये यूरोपीय संघर्ष में जो ये बैक्टीरिया के वो जो प्रिंसेस थे उनकी हत्या कर दी गई थी, उनके संबंध में किया गया था। लाप्लासा की युद्ध के बाद जो है, लापला की युद्ध के बाद जो है पहला जो है कर्नाटक युद्ध समाप्त हुआ था, ठीक है। और ये कर्नाटक युद्ध आपको देखने को मिले थे जो अठारह सौ उनचास से ठीक है, सत्रह सौ उनचास से ये सत्रह सौ तिरसठ तक ये देखने को मिले थे, तीन कर्नाटक युद्ध थे, ठीक है, जो अंग्रेजों और फ्रांसों के बीच लड़े गए थे। तो हमारे दोनों स्टेटमेंट सही है, तो सी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है इसका, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री। इसमें कहा गया है कि उन्नीस सौ बाईस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की कार्य समिति की बारदौली प्रस्ताव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि इसने असहयोग आंदोलन के आरंभ का मार्ग जो है प्रशस्त किया था। सेकेंड है कि इसमें किसानों द्वारा भूमि कर का भुगतान नहीं करने से संबंधित प्रावधान सम्मिलित थे, तो ये गलत है। इसमें जो है गांधी जी ने तो और ये आईएनए जो थी मतलब आईएनएससी थी मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, इसने जो किसानों को मतलब कर भुगतान करने का जो मतलब आग्रह किया था इसमें, तो ऐसा प्रोविज़न इसमें नहीं था कि नहीं के लिए, ठीक है। और फर्स्ट वाला स्टेटमेंट हमारा ये भी गलत है क्योंकि जो ये देखने को मिले था ये, ये इसके बाद जो जो बारदौली प्रस्ताव हुआ था ये हुआ कब था, जब ये चौरी चौरा घटना हो गई थी असहयोग आंदोलन के समय, ठीक है। तो उस चौरी चौरा हिंसक घटना के बाद जो है इसको स्थगित करने का ये बारदौली प्रस्ताव में इसको स्थगित करने के लिए प्रस्ताव पारित किया गया था। तो दोनों स्टेटमेंट हमारे गलत हैं, डी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा कि फिफ्टी फिफ्टी फोर क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि अट्ठारह सौ उनसठ से साठ के नील विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों निम्नलिखित में से कौन सा कारण उत्तरदायी था। तो फर्स्ट है कि ए ऑप्शन की किसानों को उनकी भूमि से जबरन बेदखल किया जाना, ठीक है। सेकेंड है कि नील की कृषि की बाध्यता और किसानों को इसकी उपज पर दिया जाने वाला आ, कम लाभकारी मूल्य था, ठीक है। सेकेंड सी है कि काश्तकारों को नील की बुनाई वाले क्षेत्रों पर स्वामित्व अधिकार प्राप्त करने से प्रतिबंधित था, प्रतिबंधित करना था, ठीक है। और डी है कि नील के निर्यात पर प्रतिबंध और उसके स्वदेशी उद्योगों को बेचने की अनिवार्यता। तो देखो ये बी वाला ऑप्शन जो है ये नील विद्रोह के संबंध में सही है ऑप्शन, क्योंकि नील विद्रोह की जो नील की जो खेती होती थी वो मतलब उनकी बाध्यता थी कि जैसे तिनकठिया वहाँ प्रथा प्रचलित थी कि मतलब तीन बटा बीस भाग पर आपको नील की खेती करनी ही पड़ेगी, जिससे वहाँ पर जो है अनाज की कमी हो गई थी। और इसके साथ साथ ये जो नील की खेती की जाती थी उसका जो है मूल्य भी इन्हें कम दिया जाता था। जितना ये लोग कहते थे कि हम जैसे उन्होंने कहा कि सौ रुपये में हम खरीद लेंगे नील को, लेकिन उसके बाद जब जो फसल तैयार हो जाती थी तो ये पचास रुपये में आधे पौने दामों में ये खरीदा करते थे, ठीक है। इसीलिए ये मतलब विद्रोह हुआ था। तो हमारा बी ऑप्शन सही हो जाता है। तो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा है फिफ्टी फाइव। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि हैदर अली द्वारा नया पंचांग और सिक्का ढलाई की नई प्रणाली और वजन व माप का नया पैमाना जारी किया गया था, ठीक है। सेकेंड है कि टीपू सुल्तान द्वारा फ्रांसीसी क्रांति से प्रेरणा लेते हुए श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया गया था। और थर्ड है कि टीपू सुल्तान ने पोलीगारों की शक्ति को कम करने का प्रयास किया था। तो ये थर्ड वाला स्टेटमेंट सही है, इन्होंने पोलीगारों की भी शक्ति को कम करने की बात की थी और जो जमींदारी प्रथा थी उसको भी इन्होंने ख़त्म करने की बात की थी, ठीक है। और ये सेकेंड वाला भी सही है क्योंकि जो ये फ्रांसीसी क्रांति से इन्होंने प्रेरणा ली थी और श्रीरंगपट्टनम में जो इन्होंने स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था और ये जो फ्रांसीसी क्लब के ये सदस्य भी बने थे।
लेकिन ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही नहीं है क्योंकि हैदर अली ने ऐसा कुछ नहीं किया था। ये टीपू सुल्तान ने एक नया पंचांग जो है जारी किया था, सिक्का ढलाई की नई प्रणाली थी, वजन और माप माप का नया पैमाना भी जारी किया था। तो ये हमारा गलत हो जाता है। तो दो और तीन स्टेटमेंट सही है, सी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, ठीक है, सी ऑप्शन सही हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है कि फिफ्टी सिक्स इसमें कहा गया है कि अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। तो फर्स्ट है कि ए ऑप्शन विद्रोहियों द्वारा केवल अंग्रेजों के विरुद्ध आक्रमण और हिंसक कार्रवाई की गई थी, ठीक है। बी है कि अधिकांश हिंसक गतिविधियां शहरी केंद्रों तक सीमित थी। और सी है कि विद्रोह के दौरान हिंदुओं और मुसलमानों के बीच धार्मिक विभाजन अत्यधिक कम था। और डी है कि विद्रोहियों के अधिकार वाले क्षेत्रों में आधुनिक शासन व्यवस्था स्थापित करने का प्रयास किया गया था। तो देखो ये सी वाला ऑप्शन हमारा सही है क्योंकि उस समय हिंदू और मुस्लिम जो थे उसमें धार्मिक विभाजन नहीं देखने को मिलता था, इसीलिए तो सब मिलकर साथ आए थे, ठीक है। दिल्ली के नवाब थे और फैज़ाबाद के भी थे और देखो जो सैनिक हुआ करते थे, सैनिक जो इंडियन इंडियन सैनिक होते थे जो ब्रिटिश सेना में भर्ती थे, उन सबको मिला के ये किया गया था। इसमें कोई मतलब जो भेदभाव की बात करें कि मतलब ऐसा कोई भी प्रोविज़न नहीं था, मतलब तब ऐसा जो धार्मिक विभाजन नहीं देखने को मिलता था अठारह सौ सत्तावन के समय पे। लेकिन इनकी विफलता का कारण क्या था कि इनका अच्छा नेतृत्व नहीं था, इनकी जो है सुसंगठित जो है मतलब सैनिक नहीं थे और इसमें जो है अपने लोग क्या कर रहे थे, अपने अपने हित के लिए लड़ रहे थे, इसीलिए इसको जो है ये सफल नहीं हो पाया था। तो हमारा सही हो गया सी ऑप्शन। नेक्स्ट चलते हैं फिफ्टी सेवन इसमें कहा गया कि All Indian Trade Union Congress यानी All Indian Trade Union Congress जो है ए I T U C के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि लाला लाजपत राय इसके प्रथम अध्यक्ष थे, ठीक है। सेकेंड है कि इसके द्वारा श्रमिकों में श्रमिकों से राष्ट्रवादी राजनीति से दूर रहने की अपील की गई थी, तो ये गलत स्टेटमेंट है। इसमें जो है ये इसके जो आपको All India Trade Union Congress के जो प्रथम अध्यक्ष थे ये लाला लाजपत राय थे, ठीक है। ये मतलब गरम दल के नेता थे, ठीक है। और ये जो देखने को मिला था, इन्होंने अपील की थी कि जो इसके श्रमिक हैं ये स्वयं को संगठित करें और साथ साथ जो है राजनीतिक जो राष्ट्रवादी राजनीति है उसमें भी पार्टिसिपेट करें, ठीक है। तो ये दोनों मतलब हमारे जो है ये सेकेंड वाला स्टेटमेंट गलत है, फर्स्ट वाला सही हो जाता है, तो ये ऑप्शन सही है हमारा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ इकतीस के कराची अधिवेशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि कांग्रेस ने राष्ट्रीय आर्थिक नीति पर प्रस्ताव अपनाया था, ठीक है। और सेकेंड है कि सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनाव की परिकल्पना की गई थी। और थर्ड है कि भगत सिंह और उनके साथियों को फांसी दिए जाने के कारण कांग्रेस ने इस अधिवेशन में गांधी इरविन समझौते को अस्वीकार कर दिया था। तो ये गलत है क्योंकि उन्होंने जो ये भगत सिंह और उनके जो साथी थे वो हिंसक घटनाओं से संबंधित थे। तो ये लोग यहाँ एक प्रस्ताव पारित किया गया था उन्नीस सौ इकतीस में कि जो भी हिंसक राजनीतिक हिंसक घटना जो मतलब राजनीतिक हिंसक जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, तो उनको जो है राजनीति राजनीति, राजनीतिक हिंसा के लिए इन्होंने प्रस्ताव पारित किया था कि राजनीतिक हिंसा से ये दूर अपने आप को स्वयं को दूर मतलब अलग रखने के लिए और अस्वीकार करने के लिए प्रस्ताव पारित किया गया था। तो ये वाला हमारा स्टेटमेंट गलत हो जाता है। और जो ये कहा गया है फर्स्ट और सेकंड, तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है क्योंकि इसमें आर्थिक नीति का प्रस्ताव किया गया था और साथ साथ जो है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार पर चुनाव की परिकल्पना की बात की गई थी, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं और इसकी इस जो अधिवेशन की अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की थी, ठीक है। तो हमारे एक और दो स्टेटमेंट सही हो जाते हैं, ए ऑप्शन। नेक्स्ट चलते हैं 59, इसमें कहा गया कि अफगानिस्तान में ब्रिटिश हस्तक्षेप के पीछे प्राथमिक उद्देश्य था। तो फर्स्ट है कि भारतीय क्रांतिकारी गतिविधियों के लिए सुरक्षित शरण स्थली बनाने से रोकने हेतु तो अफगानिस्तान पर नियंत्रण स्थापित करना। सेकेंड बी है कि मध्य पूर्व के लिए वैकल्पिक मार्ग बनाने हेतु तो अफगानिस्तान में अपना शासन स्थापित करना। सी है कि रूस से संभावित अन्य खतरों से अपने भारतीय साम्राज्य की सुरक्षा के लिए अफगानिस्तान का नियंत्रण स्थापित, अफगानिस्तान पर नियंत्रण स्थापित करना, ठीक है। डी है कि अपने पड़ोसी, अपने पड़ोस में किसी भी प्रकार के युद्ध जैसी स्थितियों को रोकने के लिए अफगानिस्तान में एक सशक्त स्थानीय सरकार स्थापित करना। तो ऐसा कोई प्रोविजन नहीं था इनका, ठीक है। लेकिन ये इसी वाला हमारा ऑप्शन सही है क्योंकि जो रूस के संभावित सैन्य खतरे से, से अपने अपने जो भारतीय साम्राज्य की सुरक्षा के लिए अफगानिस्तान पर नियंत्रण स्थापित करना चाहते थे, ठीक है, ताकि जो है अफगानिस्तान से और या मतलब कोई जो सेंट्रल एशिया से या मतलब इधर ईरान से जो भी लोग इंडिया पर अटैक करते थे, उनसे जो है इनको सुरक्षा प्राप्त हो सके, ठीक है। क्योंकि नेपोलियन का वर्चस्व तो आप लोग देखते ही थे उस समय बहुत ज़्यादा था, तो इसीलिए ये मतलब सुरक्षा नीति अपना रहे थे। तो हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि खिलाफत आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि उसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि भारत में उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस और 1920 में इस आंदोलन का नेतृत्व मुसलमानों ने किया था, ठीक है। और सेकंड है इस आंदोलन का इस आंदोलन का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का समर्थन प्राप्त नहीं था। और जो कहा गया है कि आंदोलनकारी ऑटोमन जो साम्राज्य था, ठीक है, तुर्की वाला जो ऑटोमन साम्राज्य था, उसके बारे में बात की गई कि मुस्लिम मुस्लिमों का वो पवित्र स्थानों पर खलीफा का आधिपत्य चाहते थे, क्योंकि वहाँ एक खलीफा था जिसे जो है मुस्लिम उसे बहुत पवित्र मानते थे, ठीक है, और उसको जो है अपना मतलब सक्सेसर मानते थे, इसीलिए जो है उसके बारे में ये हुआ था। तो फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट सही है क्योंकि इस, इसका नेतृत्व तो मुसलमानों ने किया था और ये जो है ऑटोमन एम्पायर की जो मतलब खलीफा था उसके लिए जो है ये खलीफा पद को समाप्त कर दिया था ब्रिटिश सरकार ने, उसी की मांग कर रहे थे, ठीक है। ये सेकेंड वाला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसको जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, ठीक है, इसका भी जो है इसे समर्थन प्राप्त था, तो हमारा जो है गलत हो गया, सेकेंड वाला स्टेटमेंट गलत हो गया, तो ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 61, इसमें कहा गया कि थियोसोफिकल सोसाइटी जो थी, ठीक है, थियोसोफिकल सोसाइटी निम्नलिखित में से किन सिद्धांतों का पोषण कर, मतलब किस सिद्धांतों के पक्ष का पोषण करती थी जो थियोसोफिकल सोसाइटी थी। तो फर्स्ट है कि आत्मा के आवागमन पे, और सेकंड है उपनिषदों की शिक्षाएं, और थर्ड है कि प्रार्थना के माध्यम से ईश्वर के साथ संवाद करना। तो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं, ठीक है, क्योंकि इनका काम ही था ऐसा, मतलब सोशल रिफॉर्म करने के लिए। तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाता है। और थियोसोफिकल सोसाइटी की अगर बात करें कि स्थापना की, तो इसकी स्थापना तो की गई थी जो एच पी ब्लावत्स्की थी और कर्नल अल, कर्नल अल्काट थे, ठीक है। इन्होंने अठारह सौ अठारह सौ पचहत्तर में न्यूयॉर्क में इसकी स्थापना की थी, ठीक है। और ये लगभग अठारह सौ बयासी के करीब जो है भारत में इसने एंट्री की थी, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा 62, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान भारत सरकार अधिनियम 1935 के भाग थे। तो फर्स्ट है कि प्रांतों की स्वायत्तता के साथ अखिल भारतीय संघ की स्थापना, और सेकेंड है कि ब्रिटिश भारत में रहने वाले सभी व्यक्तियों को मताधिकार, और थर्ड है कि केंद्रीय स्तर पर द्वैध शासन की शुरुआत। तो इसमें देखो केंद्रीय स्तर पर भी द्वैध शासन की शुरुआत की थी इन्होंने, और जो ये कहा गया था कि स्वायत्तता के लिए अखिल भारतीय संघ की स्थापना, ये भी हमारा सही है। और ब्रिटिश में रहने वाले सभी व्यक्तियों को मताधिकार, तो नहीं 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 ये ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं किया था। ब्रिटिश जो भारत में रहने वाले लग केवल चौदह परसेंट लोगों को ही वयस्क मताधिकार का जो है इसमें प्रोविज़न किया गया था। तो ये हमारा गलत हो जाता है। फर्स्ट एंड जो है थर्ड वाला स्टेटमेंट हमारा, जो फर्स्ट एंड थर्ड वाला जो स्टेटमेंट है हमारा सही हो जाता है, ठीक है। तो जो ऑप्शन है हमारा फर्स्ट एंड थर्ड, ये वाला हमारा सही हो जाता है, ए ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है कि सहायक संधि प्रणाली के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि इसका प्रतिपादन सर्वप्रथम मतलब सहायक संधि जो थी, ठीक है, इसका जो है प्रतिपादन सर्वप्रथम उपयोग लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने किया था। सेकेंड है कि लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि नीति दक्षिण एशिया में नेपोलियन के आक्रमण की संभावना से प्रभावित थी। और थर्ड है कि अवध ब्रिटिश शासन के सहायक संधि करने वाला, मतलब जो अवध जो शासक था वो ब्रिटिश से सहायक संधि करने वाला पहला शासक था। तो ये गलत है, ये मतलब जो हैदराबाद के निजाम थे, ठीक है, इन्होंने सत्रह सौ अट्ठानवे में सहायक संधि की थी सबसे पहले। उसके बाद मैसूर, तंजौर और फिर अवध फोर्थ था जिसने अठारह सौ एक में जो है इनसे सहायक संधि की थी। उसके बाद मराठा भी आ गए थे और जो सिंधिया भी थे, ठीक है, वो भी सब लोग इसमें आ गए थे। तो ये वाला हमारा गलत हो जाता है। और ये जो सेकेंड वाला स्टेटमेंट सही है, क्योंकि लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि जो नीति थी ये दक्षिण एशिया में नेपोलियन के आक्रमण की संभावना से मतलब प्रभावित थी, ठीक है। लेकिन ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने पहले इसका प्रयोग नहीं किया था। ये जो फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले थे, ठीक है, इन्होंने सहायक संधि की अवधारणा प्रस्तुत की थी सबसे पहले। तो हमारा स्टेटमेंट सेकेंड सही हो जाता है, बी वाला ऑप्शन। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटी फोर क्वेश्चन नंबर, इसमें अधोमुखी निस्यंदन निस्यंदन सिद्धांत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि इसका उद्देश्य प्रत्यक्षता आम जनता को शिक्षित करना और उसके मध्य आधुनिक विचारों का प्रसार करना था, ठीक है। सेकंड है कि वुड डिस्पैच ने अधोमुखी निस्यंदन निस्यंदन के कार्यान्वयन का कार्यान्वयन का समर्थन किया था। तो ये गलत है, इन्होंने कार्यान्वयन का समर्थन पूर्ण रूप से नहीं किया था। हाँ, औपचारिक रूप से किया था, मतलब इन्होंने पास किया था वुड डिस्पैच जो अधोमुखी निस्यंदन की मतलब समर्थन करता था, लेकिन रियलिटी में कोई चीज़ें वहाँ देखने को नहीं मिलती थी, ठीक है।
उसका कार्यान्वयन नहीं देखने को मिलता था, क्योंकि इन्होंने जो है इस शिक्षा पर जो है बहुत ही कम खर्च किया था। और ये अधोमुखी निस्यंदन की बात करें कि ये था क्या चीज़, तो ये था जो भारत में जो कहा गया है कि शिक्षित और उनके मध्य आधुनिक विचारों का प्रसार करना, तो उसमें आम जनता के लिए ऐसा कुछ नहीं प्रोविज़न किया गया था। इसमें जो आपको देखने को मिलेगा उच्च वर्ग और मध्य जो मध्यम वर्ग के कुछ व्यक्तियों के लिए ये प्रोविज़न किया गया था। और इनका मानना था कि अगर उच्च वर्ग और मध्यम वर्ग शिक्षित होगा तो वो अपने आप नीचे के वर्गों को शिक्षित हो जाएंगे, ठीक है, ये मतलब उनका मानना था। तो ये मतलब एक हाइपोथेटिकल बात थी, तो इसमें कोई मतलब सच्चाई नहीं थी। तो हमारा ये दोनों स्टेटमेंट गलत हो जाता है, ठीक है, तो डी ऑप्शन हमारा सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा 65, इसमें कहा गया गांधी इरविन समझौते के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है, इसमें सभी राजनीतिक बंदियों की तत्काल रिहाई शामिल थी और इस समझौते के अनुसार सरकार ने शांतिपूर्ण और गैर आक्रमण धरना प्रदर्शन के अधिकार को मान्यता प्रदान की थी। तो जो गांधी इरविन समझौता के संदर्भ में है, तो देखो सेकेंड वाला स्टेटमेंट तो सही है, शांतिपूर्ण और गैर आक्रामक धरना प्रदर्शन की तो इन्होंने बात की थी, इन्होंने मंजूरी दे दी थी, ठीक है। लेकिन जो है ये सभी राजनीतिक बंदियों को तो ये गलत है, ये राजनीतिक सभी बंदियों के नहीं, ये केवल उन्हीं को इन्होंने किया था जो राजनीतिक जो बंदी थे, जो हिंसक हिंसा के दोषी नहीं पाए गए थे, उनको रिहा किया गया था, ना कि सभी बंदियों को, ठीक है। जैसे भगत सिंह थे तो ये हिंसात्मक घटनाओं से जुड़े हुए थे, थे राजनीतिक, लेकिन हिंसात्मक घटनाओं से जुड़े हुए थे, इसीलिए उनको नहीं छोड़ा गया था और उन्हें फांसी दे दी गई थी, ठीक है। तो हमारा जो सेकेंड वाला स्टेटमेंट है सही हो जाता है, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है कि सिक्सटी सिक्स, इसमें कहा गया है कि औपनिवेशिक काल में भारत में प्रेस की स्वतंत्रता के संदर्भ में संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अठारह सौ अठहत्तर लॉर्ड रिपन के कार्यकाल के दौरान में लागू हुआ था। और सेकेंड है कि चार्ल्स मेटकॉफ ने 1823 में लाइसेंसिंग विनियमन को रद्द कर दिया था और भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता को पुनर्स्थापित किया था, ठीक है। थर्ड है कि भारतीय प्रेस अधिनियम 1910 ने स्थानीय सरकार के समाचार पत्रों की सुरक्षा राशि जमा करने की मांग करने का अधिकार दिया था, ठीक है। तो जो इसमें कहा गया है, ठीक है, जो ये इसमें कह रहे हैं, तो इसमें देखो ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है, क्योंकि जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट था तो ये रिपन के समय जो है कार्यकाल में लागू नहीं हुआ था, ये ये जो लिटन के कार्यकाल में लागू हुआ था, ठीक है। लेकिन रिपन ने तो अठारह सौ बयासी में इसे जो है रद्द कर दिया था, ठीक है। तो उन्होंने तो रिफॉर्म किया था, तो ये हमारा फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत है और सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है, क्योंकि चार्ल्स मेटकाफ ने अठारह सौ तेईस में लाइसेंसिंग विनियमन को रद्द कर दिया था और भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता को पुनर्स्थापित किया था, ठीक है। और सेकेंड थर्ड भी सही है, क्योंकि 1910 में जो ये भारतीय प्रेस अधिनियम आया था, इसमें समाचार पत्रों की सुरक्षा राशि जमा करने की मांग को करने का अधिकार दिया था, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, सी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन। तो इसमें कहा गया कि तेभागा आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका नेतृत्व फसल उप, फसल उपज में भुगतान अंश में कमी की मांग के साथ बंगाल के बटाईदारों द्वारा किया गया था। और सेकेंड है, इस आंदोलन को 1920 के सहयोगी सहयोग मतलब असहयोग आंदोलन के साथ विलय कर दिया गया था। तो ये गलत है। ये मतलब बंगाल के जो बटाईदार थे इन्होंने जो है अपनी फसल जो उपज का जो इन इनसे ले लिया जाता था, जो ज़मींदार वहाँ के हुआ करते थे, ठीक है, उनसे क्या किया जाता था, इनकी जो फसल उपज हुआ करती थी उसका वन बाई टू भाग ले लिया जाता था। लेकिन इन्होंने जो है विद्रोह कर दिया और कहा अब जो है हम केवल one by two, one by three part ही देंगे और टू बाई थ्री जो है हम अपने पास रखेंगे। तो उसके बारे में ये हुआ था, ठीक है। तो ये और ये देखने को मिला था 1946 में बंगाल वाले क्षेत्र में। तो ये वाला हमारा सेकेंड गलत है, फर्स्ट वाला स्टेटमेंट हमारा सही हो जाता है, ए वाला ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं 68, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी घटनाएं वायसराय के रूप में लिटन के कार्यकाल से संबंधित थी। तो सेकेंड ए ऑप्शन है कि एल्बर्ट बिल को लाना, और सेकेंड है कि दिल्ली में पहली बार शाही दरबार का आयोजन, और थर्ड है कि सशस्त्र अधिनियम को लागू करना। तो इसमें जो कहा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो देखो इसमें जो दिल्ली दरबार पहली बार इन्हीं के शासनकाल में हुआ था और शस्त्र अधिनियम जो लागू किया गया था ये जो है लिटन के इस कार्यकाल में ही जो देखने को मिला था आपको, ठीक है। जो लिटन का कार्यकाल था इन्हीं के कार्यकाल में ये देखने को मिला था। लेकिन जो ये इल्बर्ट बिल की बात करें तो ये रिपन के काल में हुआ था, ठीक है। ये अठारह सौ तेईस में, तिरासी में आपको देखने को मिला था रिपन के काल में, तो ये वाला हमारा गलत हो जाता है। सेकेंड एंड थर्ड सही हो जाता है क्योंकि दिल्ली दरबार तो अट्ठारह सौ जो है जो 1877 था उसमें दिल्ली दरबार हुआ था, और जो इस सशस्त्र अधिनियम लाया गया था, ठीक है, आर्म फोर्सेस एक्ट, जो आर्म एक्ट लाया गया था ये 1878 में लाया गया था, क्योंकि जो लिटन का कार्यकाल था ये 1876 से 80 तक रहा था, ठीक है। तो ये हमारे दो और तीन स्टेटमेंट सही हो जाते हैं, बी वाला, सी वाला ऑप्शन, सॉरी सॉरी इसका जो है सी वाला ऑप्शन सही हो जाता है, दो और तीनों स्टेटमेंट, ठीक है। नेक्स्ट है कि 69, इसमें कहा गया है कि 1885 से 1905 के दौरान नरमपंथियों की मांगों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी मांगे सम्मिलित थी। तो फर्स्ट है कि सैन्य व्यय में कमी और कार्य कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण, और थर्ड है कि विशेष वर्गों के कल्याण के लिए सामाजिक सुधारों को प्रोत्साहन। तो ये थर्ड वाला गलत है, ऐसा कोई इसमें प्रोविजन नहीं किया गया था। ये जो नरमपंथियों की मांगे थी 1885 से 1905 के अंतर्गत, जो ये मतलब नरम दल नरम दलियों का जो कांग्रेस का समय था उस समय इन्होंने सैन्य व्ययों में कमी की बात की थी, कार्यपालिका से न्यायपालिका के पृथक्करण की बात की थी, नागरिक अधिकारों के सुधारों में सुधारों के लिए कहा गया था, इनका मतलब इनका विचार था, और ब्रिटिश साम्राज्य जो था, ठीक है, उसकी जो आर्थिक नीति उसकी समीक्षा की बात की गई थी इनके द्वारा, ठीक है। तो हमारे जो है एक और दो स्टेटमेंट सही हो जाते हैं, ए वाला ऑप्शन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, इसमें कहा गया कि उन्नीस सौ उनतीस में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि इस अधिवेशन की अध्यक्षता मोतीलाल नेहरू द्वारा की गई थी। सेकेंड है कि पूर्ण स्वराज्य को कांग्रेस के उद्देश्य के रूप में घोषित करने वाला प्रस्ताव पारित किया गया था। थर्ड है स्वतंत्रता का प्रतीक नया तिरंगा झंडा अपनाया गया था। तो देखो इसमें जो आपको देखने को मिलेगा तो तिरंगा झंडा की जो बात की जा रही है ये वाला हमारा स्टेटमेंट सही है क्योंकि इसमें नया तिरंगा झंडा अपनाया गया था और इसमें पूर्ण स्वराज्य को कांग्रेस के उद्देश्य के रूप में घोषित किया गया था, ये भी सही है। लेकिन इसकी अध्यक्षता मोतीलाल नेहरू ने नहीं की थी, इसकी अध्यक्षता आपको जवाहरलाल नेहरू ने देखने को मिली थी, की थी, ठीक है। तो ये वाला हमारा स्टेटमेंट गलत हो जाता है। तो हमारा दो और तीन इसमें सही है, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है सेवेंटी वन, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस की विशेषताएं थी। तो फर्स्ट है इसने प्रांतीय विधान परिषदों में निर्वाचित सदस्यों की संख्या में वृद्धि की थी, ठीक है। और सेकेंड है कि इसमें इसने भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में पृथक निर्वाचन मंडल की अवधारणा को प्रचलित किया था। और थर्ड है कि इसने बजट की मदों पर पृथक रूप से मतदान के साथ पूर्ण बजट पर समग्र रूप से मतदान की अनुमति की थी। तो ये गलत है। हाँ, हालांकि इन्होंने जानते हो क्या क्या किया था इन्होंने, मतलब जो एक्ट जो मतलब अधिनियम होते थे उन्हें प्रस्ताव करने की जो मतलब बात मतलब अधिकार दे दिए थे दे दिए थे जो भारत के लोग थे उन्हें, और जो प्रश्न पूछने का अधिकार था इसे भी दे दिया था इनको। लेकिन जो ये मतलब मतदान की जो बात की जा रही है समग्र रूप से मतदान की अनुमति जो पूर्ण बजट पे, तो ऐसा प्रोविज़न नहीं किया गया था। इन्हें मतदान देने का अधिकार अभी प्राप्त नहीं हुआ था। बताओ उन्नीस सौ उन्नीस तक भी ये मतलब कितने जो है आ, कोई भी मतलब कोई उस पर मतदान नहीं कर सकता था। तो हमारा ये थर्ड वाला स्टेटमेंट गलत है। और फर्स्ट जो फर्स्ट में कहा गया है कि इनमें प्रांतीय विधान परिषदों में चुनाव की संख्या में वृद्धि की गई थी, तो जो इसमें कहा गया था तो ये हमारा स्टेटमेंट सही हो जाता है क्योंकि इसमें वृद्धि हुई थी। और ये सेकेंड वाला भी सही है क्योंकि राजनीतिक व्यवस्था में पृथक निर्वाचन मंडल की अवधारणा प्रचलित हो गई थी, ठीक है। तो ये दोनों हमारे जो देखने को मिलेंगे दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो सी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, एक और दो। नेक्स्ट है कि सेवेंटी टू इसमें रैयतवाड़ी बंदोबस्त के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि यह मुख्य रूप से भारत के दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी भाग तक सीमित है। सेकेंड है इसने किसानों के स्वामित्व की एक स्थिर प्रणाली अस्तित्व में आई। और थर्ड है कि बंदोबस्त मतलब इस बंदोबस्त में दो बीस से तीस वर्षों के बाद आवधिक रूप से राजस्व मांग को संशोधित किया जाता था, ठीक है। तो देखो इसे ये जो रैयतवाड़ी व्यवस्था थी ये आपको देखने को मिलेगा दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी पश्चिमी जो भारत था वहीं लागू थी, जैसे मद्रास था, पंजाब था और जो जो बॉम्बे था, यहाँ पे ये मतलब इस वाले पश्चिमी वाले क्षेत्र में, जैसे ये इंडिया है, ठीक है, तो ये वाले ये पूरे क्षेत्र में इधर ऐसे लागू थी, ठीक है। और ये सबसे ज़्यादा क्षेत्र पर यही बंदोबस्त लागू था जो रैयतवाड़ी था, ठीक है। तो ये वाला स्टेटमेंट सही है, लेकिन सेकेंड वाला हमारा गलत हो जाता है। स्थिर प्रणाली की जो बात की थी तो ऐसा कोई प्रोविज़न इसमें नहीं था। हाँ, इसमें इतना ज़रूर किया गया था कि इनके किसानों का जो मालिक जो है जो खेत का, तो किसानों को इसमें बना दिया गया था, जो स्थायी बंदोबस्त से ये अलग थी, ठीक है। लेकिन अगर ये किसान जो है जो उसका जो लगान होता था अगर वो नहीं दे पाते थे तो इनकी ज़मीन को ले लिया जाता था इनसे, ठीक है, इनके बेच दिया जाता था दूसरे लोगों को। तो ये वाला गलत हो जाता है स्टेटमेंट। तो इनकी स्थायी मतलब अस्तित्व में स्थायी प्रणाली कोई अस्तित्व में नहीं आई थी, ठीक है। सेकेंड वाला भी सही है क्योंकि बीस से तीस वर्षों पर इसका जो है रिव्यू करने की बात की गई थी इनके टैक्सेस में, ठीक है। तो हमारा एक और तीन स्टेटमेंट इसमें सही हो जाता है, तो सी ऑप्शन हमारा सही है। नेक्स्ट है सेवेंटी थ्री क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि भारत सरकार अधिनियम 1919 जिसे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म के नाम से जाना जाता है द्वारा राजनीतिक जो भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में निम्नलिखित में से किन्हें लागू किया गया था। जो 1919 का एक्ट था उन किन्हें लागू किया गया था। तो फर्स्ट है कि प्रांतीय सरकार के स्तर पर द्वैध शासन, ठीक है। सेकंड है कि केंद्र सरकार के स्तर पर द्विसदनीय विधायिका, और थर्ड है कि वायसराय के अध्यादेश जारी करने की शक्ति। तो देखो थर्ड वाला गलत है क्योंकि इसमें जो वायसराय की अध्यादेश जारी करने की शक्ति थी इसे तो इसका प्रोविजन जो है देखने को मिला था जो अट्ठारह सौ इकसठ का जो एक्ट आया था, ठीक है, जो भारतीय परिषद एक्ट आया था अट्ठारह सौ इकसठ का, उसके अंतर्गत ये प्रोविजन किया गया था, ना कि जो है उन्नीस सौ उन्नीस में। और फर्स्ट और सेकंड सही है कि केंद्र सरकार के स्तर पर द्विसदनीय विधायिका की बात की गई थी, द्वैध शासन की बात नहीं की गई थी, द्विसदनीय विधायिका की बात की गई थी यहाँ पे, और प्रांतीय स्तर पर द्वैध शासन की बात की गई थी, ठीक है। तो हमारा जो है दोनों स्टेटमेंट मतलब एक और दो इसमें सही है, तो सी ऑप्शन सही हो जाता है, थर्ड वाला गलत है। नेक्स्ट है सेवेंटी फोर, इसमें कहा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के निम्नलिखित नेताओं पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि एम एन राय और आचार्य नरेंद्र देव, थर्ड है जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी फोर्थ है, ठीक है। तो इसमें जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन था इसमें जो आपको देखने को मिलेगा कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की संस्थापकों में से कौन लोग इसमें शामिल थे। तो देखो ये जो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी थी, अगर इसकी स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ चौंतीस में इसकी मुंबई में स्थापना की गई थी कांग्रेस के अंतर्गत, और जो इसमें शामिल थे तो आचार्य नरेंद्र देव थे, जयप्रकाश नारायण थे, मीनू मसानी थे, ये तीनों लोग शामिल थे, लेकिन एम एन राय इसमें शामिल नहीं थे, ठीक है। तो ये वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाता है, दो तीन और चार, तो हमारा बी वाला ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित युग्म दिए गए हैं उनका मिलान करना है, ठीक है। कौन सा सुमेलित है, तो समाचार पत्र हैं और प्रशासक हैं, मतलब किसने उसका प्रकाशन किया है। तो द सोशलिस्ट की एस ए डांगे, और सेकेंड है कि नवयुग मुजफ्फर अहमद, और लेबर किसान गजट तो एम सिंगार वेलू, ठीक है। तो ये जो तीनों के तीनों स्टेटमेंट है ये तीनों सही हैं क्योंकि द सोशलिस्ट की एस डांगे ने की थी, इसका प्रकाशन किया था नवयुग का मुजफ्फर अहमद ने, और लेबर किसान गजट का एम सिंगार वेलू ने इसका प्रकाशन किया था। तो हमारे तीनों स्टेटमेंट सही है, डी वाला ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, इसमें चार्टर एक्ट जो आया था अठारह सौ तिरासी का, इसके इस अधिनियम के संदर्भ में विचार करना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो इसमें फर्स्ट में कहा गया इसने चाय और मतलब चाय इसने चाय और चीन के साथ व्यापार पर कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया था। सेकेंड है कि कंपनी के ऋणों का उत्तरदायित्व तो भारत सरकार द्वारा ग्रहण कर लिया गया था। और थर्ड है कि इसने प्रतियोगिता प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से सिविल सेवकों की भर्ती का प्रावधान किया था। तो देखो जो अठारह सौ तैंतीस का एक्ट था इसमें ये सिविल सर्विसों के लिए ये ये कोई प्रोविज़न इसमें नहीं किया गया था। जो ये चार्टर आया था ये आपको जो देखने को मिलेगा जो अठारह सौ तिरपन का चार्टर आया था, ठीक है, उसके संबंध में ये सिविल सेवाओं की जो भर्ती होती थी उसके तब ये लागू किया गया था, ना कि सिविल सेवाओं की भर्ती अठारह सौ तैंतीस में थी, ठीक है। और ये फर्स्ट और सेकेंड जो स्टेटमेंट कहे गए हैं ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं क्योंकि जो चाय का व्यापार था चीन के साथ और तो उसको समाप्त कर दिया गया था, मतलब जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी चाय का और व्यापार चीन के जो एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया था और कंपनी के ऋणों के मतलब उत्तरदायित्व तो भारत सरकार द्वारा ग्रहण कर लिया गया था। तो ये हमारा दोनों स्टेटमेंट सही है, बी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट है 77, इसमें कहा गया कि वे नारायण गुरु के शिष्य थे, वे कोचीन विधान परिषद के सदस्य बने और उन्होंने नारायण गुरु के नारे को कोई धर्म नहीं, कोई जाति नहीं और मानव जाति के लिए कोई ईश्वर नहीं में परिवर्तित कर दिया। तो किसके बारे में ये वर्णन किया गया है? तो फर्स्ट है ए ऑप्शन की सुब्रमण्यम तिरुमाम्बू और बी है कि पी कृष्ण पिल्लई और सहोदरन अय्यप्पन और सी है कि के केलप्पन। तो इसका देखो सी ऑप्शन सही है, जो सहोदरन अय्यप्पन थे, ठीक है, इन्होंने ही जो ये नारायण गुरु के शिष्य थे और इन्होंने ही ऐसा किया था, ठीक है। तो ये हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1915 का मुंबई मुंबई जो अधिवेशन हुआ था, ठीक है, भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में एक महत्वपूर्ण महत्व रखता है। तो इस जो बम्बई अधिवेशन हुआ था 1915 का, इसके संबंध में बताना है कि क्या है ये। तो फर्स्ट है कि इसमें चरमपंथियों को कांग्रेस से फिर में शामिल होने की अनुमति देने का निर्णय लिया गया था। सेकेंड है इसमें होम रूल लीग का शुभारंभ मतलब होम रूल लीग का शुभारंभ स्वीकृत स्वीकृत किया गया था, मतलब स्वीकृत प्रदान की गई थी जो होम रूल मतलब जो सम्मेलन हुए थे जैसे तिलक का था और ये आपको देखने को मिला था जो मतलब एनी बेसेंट ने जो चालू किया था साउथ में। तो ये वाला गलत स्टेटमेंट है, इसमें जो है इनको स्वीकृति प्रदान नहीं की गई थी, जो है इसे अस्वीकार कर दिया गया था, ठीक है, अस्वीकृत कर दिया गया था होम रूल के प्रस्ताव को, ठीक है। लेकिन ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है, इसमें चरमपंथियों को कांग्रेस में फिर से सम्मिलित होने की अनुमति देने का निर्णय लिया गया था। तो ये वाला हमारा स्टेटमेंट सही हो जाता है, ठीक है। तो ये हमारा जो ए ऑप्शन सही है, ठीक है। और इसके बाद जो है 1916 का जो अधिवेशन हुआ था लखनऊ में, ठीक है, इसमें फिर इनको शामिल कर लिया गया था और इसके साथ साथ जो है मुस्लिम लीग का भी विलय कर लिया गया था इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 79, इसमें कहा गया कि 1850 में औपनिवेशिक जो सरकार द्वारा लेक्स लॉकी अधिनियम बनाने का उद्देश्य निम्नलिखित में से क्या था। तो फर्स्ट है कि मद्रास और बम्बई के प्रांतों में सती प्रथा पर प्रतिबंध पर विस्तार करना। सेकेंड बी है कि हिंदू धर्म से ईसाई धर्म में धर्मांतरण हुए व्यक्तियों को पैतृक संपत्ति का उत्तरदायित्व तो प्रदान करना। और सी है कि उपनिवेश में भारतीय श्रमिकों के साथ बेहतर व्यवहार करना। डी है कि स्थायी बंदोबस्त प्रणाली में जमींदारों के अधिकारों को बनाए रखना। तो इसमें जो कहा गया था तो देखो बी वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि जो ये लेक्स लॉकी अधिनियम था इनके जो नागरिक थे उनके अधिकारों की रक्षा के लिए किया गया था, क्योंकि जो हिंदू धर्म से ईसाई धर्म में धर्मांतरण जिन व्यक्तियों का हो जाता था तो उनका जो है वंशानुगत जो उनकी जो प्रॉपर्टी होती थी उनके जो परिवार की, उनको उनमें मतलब उनमें उनको नहीं दिया जाता था, ठीक है। इसीलिए ये सरकार ने मतलब धर्मांतरण वाले जो धर्मांतरण हो जाते थे, हिंदू से ईसाई बन जाते थे, उन लोगों की पैतृक संपत्ति के उत्तरदायित्व के बारे में ये मतलब पास किया गया था लैक्स लोकी एक्ट, ठीक है, 1950 में। नेक्स्ट है कि 80 क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से तत्व सांप्रदायिकता के विचारधारा की विशेषता है। तो फर्स्ट है कि साझा विश्वास की समान धर्म मानने वाले लोगों के एक समान धर्मनिरपेक्ष हित होते थे, ठीक है। सेकेंड है धर्म पर आधारित सामाजिक राजनीतिक समुदायों की अवधारणा। और थर्ड है कि विभिन्न धर्मों के परस्पर असंगत होते आ, मतलब विभिन्न धर्मों के परस्पर असंगत होते हैं, आ, मतलब असंगत हित होते हैं, ठीक है। तो इसमें जो कहा गया कि सांप्रदायिक तत्व, तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि साझा विश्वास की समान जो धर्म के मानने वाले लोगों के एक समान धर्मनिरपेक्ष होते हैं, ठीक है। और ये मतलब धर्म पर आधारित सामाजिक राजनीतिक समुदायों की अवधारणा मतलब समुदायों की धारणा होती है और विभिन्न धर्मों के परस्पर असंगत हित होते हैं, मतलब सबके अलग अलग अपने हित होते हैं, ठीक है। तो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही है सांप्रदायिक विचारधारा के संबंध में, तो डी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि 81 इसमें कहा गया कि कैबिनेट मिशन योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि इसने प्रांतों और रियासतों के महासंघ का प्रस्ताव किया था। सेकेंड है इसने मुस्लिम लीग की अलग राष्ट्र की मांग को स्वीकार कर लिया था। और थर्ड है कि आरंभ में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने दोनों के द्वारा स्वीकार किया गया था। तो जो ये कहा गया है कैबिनेट मिशन के बारे में, तो देखो थर्ड वाला स्टेटमेंट सही है। शुरुआत में तो इन्होंने स्वीकार कर लिया था, ठीक है। तो शुरुआत में तो मुस्लिम लीग में स्वीकार कर लिया था जो कैबिनेट मिशन था, और तो उसके बाद इन्होंने जो है उसको छोड़ दिया था। तो ये थर्ड वाला स्टेटमेंट सही है और फर्स्ट वाला भी सही है। प्रांतों और रियासतों के महासंघ का एक प्रस्ताव किया गया था, लेकिन सेकेंड वाला गलत है। जो ये द्वि राष्ट्र की जो मांग थी इसे जो है नकार दिया गया था, मतलब मुस्लिम लीग की जो अलग राष्ट्र की मांग थी, ठीक है, इसे नकार दिया गया था। पूरे मतलब जो ये भारतीय महाद्वीप था उसको जो है पूरा एक इंडिया बनाने की बात की गई थी, एक देश बनाने की बात की गई थी, ठीक है। इसमें तो हमारा जो है एक और तीन स्टेटमेंट सही हो जाता है, सी ऑप्शन। और ये कैबिनेट मिशन मार्च 1946 में जो है इंडिया में आया था। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 82। इसमें कहा गया कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में शांति घोष और सुनीता चौधरी जानी जाती हैं। तो फर्स्ट है कि ए ऑप्शन भारत छोड़ो आंदोलन में गुप्त सोसाइटियाँ सोसाइटियाँ संचालित करने के लिए। सेकेंड बी है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में एक टुकड़ी का नेतृत्व करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए। थर्ड है कि सूर्य सेन के नेतृत्व में बंगाल और जिला बंगाल में जिला अधिकारी की हत्या करने के लिए। और डी है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान दुकानों पर धरना देने हेतु महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए। तो देखो ये डी ऑप्शन है, ये सूर्य सेन सूर्य सेन का जो क्रांतिकारी ग्रुप था, ठीक है, उन्हीं से ये जुड़ी हुई थी और इन्होंने बंगाल में जिला अधिकारी की एक हत्या कर दी थी, ठीक है, 1931 में। तो उसी के बारे में है इनका मतलब ये जो और मतलब जो महिलाएं हैं वो भी क्रांतिकारी ग्रुपों में बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रही थी, ठीक है, और गोली मारकर इन्होंने इनकी इसकी हत्या कर दी थी। तो ये सी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है 83, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन स्वराज पार्टी के सदस्य थे? तो मोतीलाल नेहरू, सी राजगोपालाचारी और शौकत अली। तो देखो इसके जो सदस्यों में बात करें तो मोतीलाल नेहरू और शौकत अली थे, ठीक है, लेकिन जो सी राजगोपालाचारी थे इसके सदस्य नहीं थे। और इसके अध्यक्ष की अगर बात करें तो इसके जो चेयरमैन थे तो वो सी आर दास थे और इसकी जो है एक जनवरी उन्नीस सौ बत्तीस में स्थापना की गई थी, जब ये मतलब असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया गया था, उसी के संबंध में ये लोग मतलब उसको स्थगित करने के पक्ष में नहीं थे। ये कहते थे कि हमें चलाना चाहिए, लेकिन गांधी जी ने उसे स्थगित करने का निर्णय ले लिया गया था, तो इसीलिए ये मतलब ये लोग अलग हो गए थे और एक नई पार्टी बनाई थी, ठीक है। तो हमारा एक और तीन स्टेटमेंट सही हो जाता है, बी वाला ऑप्शन। नेक्स्ट है कि एटी फोर इसमें कहा गया कि ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में भारत से बाहर राष्ट्रवादी आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। जो ब्रिटिश से बाहर राष्ट्रवादी आंदोलन थे, तो इनके संगठन और इनके संस्थापक कौन हैं, तो उनके बारे में बताना है। तो फर्स्ट है लंदन में इंडिया हाउस तो बी डी सावरकर, और वैंकूवर में स्वदेश सेवाग्रह तो जी डी कुमार, और सिएटल में यूनाइटेड इंडिया हाउस तो तारकनाथ। तो जो ये सिएटल इंडिया में जो यूनाइटेड इंडिया हाउस था, इसकी स्थापना जो है तारकनाथ ने की थी, ठीक है। तो थर्ड वाला स्टेटमेंट सही है और सेकंड भी सही है, क्योंकि वैंकूवर जो कनाडा है, ठीक है, उसमें स्वदेश ग्रह की जो बात की गई थी तो जी डी कुमार द्वारा, ठीक है। लेकिन जो ये बात करें लंदन में इंडिया हाउस की बात करें तो ये बी डी सावरकर ने इसकी स्थापना नहीं की थी। इसकी जो है श्यामजी कृष्ण वर्मा ने 1905 में इसकी स्थापना की थी, लेकिन 1907 में इसका नेतृत्व जो है बी डी सावरकर ने किया था। तो हमारा ये वाला स्टेटमेंट गलत हो जाता है, तो हमारा दो और तीन सही हो जाता है, बी वाला ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 85, इसमें कहा गया कि कई इतिहासकारों के अनुसार यह एक ऐसा युद्ध था जो वास्तव में कभी लड़ा ही नहीं गया था। ब्लैक होल की घटना इस युद्ध की प्रमुख उत्प्रेरक शक्ति थी और यह ब्रिटिश ब्रिटिश ब्रिटिशों द्वारा भारत पर विजय की दिशा में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। या वर्णित किस युद्ध के बारे में बता रहा है। तो फर्स्ट है कि प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध, पानीपत का युद्ध या वाडीवास का युद्ध। तो ये प्लासी का युद्ध हुआ था जो तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था और ये ब्रिटिश जो ब्रिटिश गवर्नर लॉर्ड क्लाइव और बंगाल के नवाब शुजाउद्दौला द्वारा लड़ा गया था। तो इसमें एक्चुअल में ये युद्ध नहीं हुआ था क्योंकि जो सिराजुद्दौला का सेनापति था वो अंग्रेज़ों से मिल गया था और उसने पहले ही अनाउंस कर दिया कि हमारी हार हो रही है, तो सिराजुद्दौला उस मैदान से भाग गया था और रास्ते में मार दिया गया था, ठीक है। तो उसी के बारे में ये बताया गया है। नेक्स्ट है कि 86 इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि कांग्रेस अधिवेशन और उसके अध्यक्ष दिए गए हैं। तो फैजपुर का अधिवेशन जो 1936 का हुआ था, इसके जवाहरलाल अध्यक्ष थे, मतलब जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे, ठीक है। हरिपुरा अधिवेशन उन्नीस सौ सैंतीस सुभाष चंद्र बोस इसके अध्यक्ष थे और बेलगांव का उन्नीस सौ चौबीस का जो है था, इसमें जो है महात्मा गांधी इसके अध्यक्ष थे। तो देखो ये थर्ड वाला स्टेटमेंट सही है क्योंकि महात्मा गांधी बेलगांव में ही मतलब इनकी अध्यक्षता की थी और एकमात्र ये मतलब अध्यक्षता की थी इन्होंने कांग्रेस अधिवेशन की। सेकेंड भी सही है क्योंकि हरिपुरा में इन्हें सर्वसम्मति से चुना गया था सुभाष चंद्र बोस को, और फैजपुर जो अधिवेशन हुआ था जवाहरलाल नेहरू इन्होंने किसानों के बारे में बात की थी, ठीक है। तो एक और दो तीन तीनों हमारे स्टेटमेंट सही हैं, तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाता है, एक दो और तीन। नेक्स्ट है कि 87 इसमें कहा गया कि भारत में ब्रिटिश शासन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है।
तो इसमें बताना है कि जो ब्रिटिश शासन था उसके संदर्भ में वाइट टाउन यानी गोरा शहर और ब्लैक टाउन यानी काला शहर का सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है। तो फर्स्ट है कि ये ए ऑप्शन है, ये वे क्षेत्र थे जिन क्षेत्रों में अंग्रेजों का अधिकतम और न्यूनतम भू राजस्व उत्पन्न होने वाले की अपेक्षा थी, ठीक है। और बी है कि ये क्रमशः ब्रिटिश भारत और रियासतों के अधीन आने वाले प्रदेशों का उल्लेख करते थे, ठीक है। सी है कि ये नगरीय केंद्र के भीतर क्रमशः अंग्रेजों और भारतीयों के आवासीय स्थल थे और ये कृषि उपज के आधार पर नगरों का वर्गीकरण करते थे। तो देखो सी वाला ऑप्शन सही है क्योंकि ये एक नगरीय केंद्र के भीतर क्रमशः अंग्रेजों और जो भारतीयों के आवास स्थल थे उन्हीं के बारे में बात किया गया था, ठीक है। तो जो ये वाइट हाउस और ब्लैक मतलब टाउन के बारे में ये लोग बताते थे, ठीक है, कहते थे। तो ये जो वाइट हाउस और इनकी जो अवधारणा आपको देखने को मिली थी इसमें, ठीक है, क्योंकि जो कलकत्ता शहर था, कलकत्ता का फोर्ट विलियम था, मद्रास का सेंट जॉर्ज था और ब्रिटिश के रूप में जो चिन्हित किया गया था, तो इनके बारे में ये था कि इनको वाइट हाउस के नाम से जाना जाता था, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 88। इसमें कहा गया कि एका के एका आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि एका आंदोलन का उद्देश्य हिंदू मुस्लिम एकता को बढ़ावा देना था और सेकेंड है कि इन आंदोलनों के समय भू काश्तकारी के वर्ग के साथ साथ छोटे जमींदारों में से भी एक थे। और थर्ड है कि इस आंदोलन के नेताओं ने संपूर्ण आंदोलन के दौरान राष्ट्रीय नेताओं के साथ मजबूत संबंध बनाए थे। तो जो ये कहा गया तो थर्ड वाला स्टेटमेंट हमारा जो गलत हो जाता है क्योंकि ऐसा कोई इसमें वो मतलब प्रोविज़न नहीं किया गया था, ठीक है। इन्होंने जो है इनके साथ जो है ये हिंसक घटनाएं करते थे, तो जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो एजेंडा था उसमें हिंसक घटनाओं की कोई भी वो मतलब थी नहीं, तो ये मतलब ये लोग मतलब उससे दूर थे, ठीक है। तो ये वाला स्टेटमेंट हमारा मतलब गलत हो जाता है और फर्स्ट वाला स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि हिंदू मुस्लिम एकता की बात नहीं की थी, ये किसानों के टैक्स कलेक्शन के संबंध में ये बात की गई थी, ठीक है। तो ये वाला स्टेटमेंट भी हमारा गलत हो जाता है। तो ये हमारा सेकेंड वाला केवल इसमें स्टेटमेंट सही है क्योंकि भू काश्तकारों के वर्ग के साथ साथ छोटे ज़मींदारों में से भी थे, क्योंकि वो मानते थे जो ये इनका टैक्स कलेक्शन था, टैक्स को लगाने का अधिक मतलब जो रवैया था अंग्रेज़ों का, उससे ये मतलब उसे ये पसंद नहीं करते थे क्योंकि ये मतलब ह्यूज मात्रा में मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में ये लोग लगाते थे। और ये अवध वाला जो क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र था, उसी में ये देखने को मिले था, ठीक है, 1920 के दशक के आसपास, ठीक। तो हमारा सेकेंड स्टेटमेंट सही है, सी वाला ऑप्शन सही हो जाता है ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट है कि 89 इसमें कहा गया है कि आंदोलन आंदोलनों और उनके नेताओं के संदर्भ में युग्मों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि आंदोलन और नेता दिए हुए हैं, तो रमोशी, वासुदेव बलवंत फड़के और कूका सेकेंड है, बाबा राम सिंह, और थर्ड है कि पागलपंथी दिगंबर विश्वास। तो देखो ये दिबंग तो कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो देखो दिगंबर विश्वास थे, ये तो नील विद्रोह से संबंधित थे जो अठारह सौ उनसठ साठ में हुआ था। लेकिन ये पागलपंथी अगर आंदोलन के नेता की बात करें तो ये आपको देखने को मिलेगी जो करम शाह थे, ठीक है, करम शाह थे, इन्हीं के द्वारा ये मतलब इन्होंने इसका नेतृत्व किया था। और ये जो है उत्तरी ज़िले जो बनाए गए थे बंगाल के उत्तरी ज़िले, वहाँ ये मतलब प्रभावित हुआ था, मतलब बहुत ज़्यादा प्रभावित था। और कुका आंदोलन के जो बाबा राम सिंह थे, ठीक है, ये अठारह सौ बहत्तर में आपको देखने को मिला था। और ये जो रमोशी आंदोलन की बात करें तो ये महाराष्ट्र के किसानों के द्वारा जो है किया गया था। इसका जो है जो नेतृत्व किया था वासुदेव बलवंत फड़के ने। तो एक और दो स्टेटमेंट हमारा सही हो जाता है, थर्ड वाला हमारा गलत है, तो गलत पूछा गया है तो हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 90, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित गद्यांश में से पर विचार करना है, मतलब जो नीचे दिया गया है पैराग्राफ। तो फर्स्ट है कि उल उलगुलान उन्नीस सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ के दौरान, मतलब अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ के दौरान हुआ था, ठीक है, उलगुलान। और यह एक धार्मिक आंदोलन के रूप में आरंभ हुआ था और शीघ्र ही इसने जो कृषक और राजनीतिक स्वरूप प्राप्त कर लिया था। आंदोलन के नेताओं ने जागीरदारों और राजाओं की हत्या को प्रोत्साहित करने की घोषणा की थी कि और वर्तमान कलयुग के साथ सतयुग की स्थापना की जाए, ऐसी बात की थी इन लोगों ने। तो किसके बारे में ये कहा गया है स्टेटमेंट पूरा, तो संथाल विद्रोह, मुंडा विद्रोह, थाना भगत या चुआर। तो जो ये मतलब आपको देखने को मिला बी ऑप्शन सही है, जो ये मतलब मुंडा विद्रोह था, ठीक है, बिरसा मुंडा के नेतृत्व में ये झारखंड वाले क्षेत्र में आपको देखने को मिला था। झारखंड बंगाल वाला जो क्षेत्र था, बिहार वाला, उस क्षेत्र की ये बात करता था, ठीक है, और उसी में ये बताया गया था। तो क्योंकि ये जो बाहरी होते थे उन्हें दिकूज कहा जाता था कि वो लोग लैंड खरीद लेते थे या मतलब वो लोग मतलब इनका शोषण करते थे, उन्हीं के संबंध में था ये। तो बी ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है कि 91, इसमें कहा गया है कि भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ मतलब अठारह सौ बानवे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गाइज उन्नीस सौ उन्नीस मतलब थोड़ा सा क्या करें यार, थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है जब एक चीज़ मतलब पढ़ते रहो बार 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 तो उन्नीस सौ याद आता है, अठारह सौ बहुत कम याद आता है, सॉरी गाइज। तो भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि केंद्रीय विधान परिषद को वार्षिक बजट पर चर्चा करने और मतदान करने का अधिकार दिया था, ठीक है। सेकेंड है कि पहली बार केंद्रीय विधान परिषद में गैर सरकारी सदस्यों का बहुमत हो गया था। और थर्ड है कि पहली बार प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली लागू की गई थी। तो जो इसमें कहा गया है कि जो जो अठारह सौ बानवे का था, तो इसमें देखो जो बजट पर जो है मतदान का अधिकार नहीं दिया गया था, हाँ चर्चा करने का अधिकार दिया गया था, तो ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत हो जाता है। और ये पहली बार विधान परिषद में जो कहा गया है तो सदस्यों का बहुमत था, तो नहीं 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 कुछ लोगों को इसमें नियुक्त किया गया था, लेकिन गैर जो सरकारी सदस्य थे उनका ही इसमें मतलब सरकारी अधिकारियों का बहुमत था, गैर सरकारी बहुत कम लोग थे। और प्रत्यक्ष चुनाव की बात, तो यहाँ पे ये प्रत्यक्ष चुनाव की बात भी नहीं की गई थी, ये तो आपको उन्नीस सौ उन्नीस का जो एक्ट आया था भारत परिषद अधिनियम, उसमें बात की गई थी। तो तीन सब तीनों के तीनों स्टेटमेंट गलत हैं, डी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट है 92, इसमें कहा गया कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश प्रशासन द्वारा सेना में निम्नलिखित में से कौन से परिवर्तन किए गए। तो फर्स्ट है कि सेना में जो सेना में भारतीयों की तुलना में यूरोपीय सैनिकों का अनुपात बढ़ा दिया गया। और सेकेंड है कि लड़ाकू और गैर लड़ाकू जो लड़ाकू और गैर लड़ाकू वर्गों की अवधारणा प्रचलित की गई। और थर्ड है कि अवध और बिहार के सैनिकों की भर्ती में वृद्धि की गई, तो गलत है। अवध और जो आपको देखने को मिला था, जो अवध और जो बिहार वाला क्षेत्र था, तो ये अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारी गतिविधियों में सबसे ज़्यादा यहीं के लोग शामिल हुए थे, ठीक है। यहाँ के सैनिक और यहीं का जो मतलब क्षेत्र के लोग भी यहीं के बहुत ज़्यादा विद्रोह कर दिया था यहीं के क्षेत्रों ने, तभी जो है यहाँ के सैनिकों का मतलब इसमें कमी देखी गई थी। इनको जो है लड़ाकू फिर योद्धा के रूप में इन्हें नहीं नियुक्त किया, मतलब सेना में भर्ती किया जाता। गैर लड़ाकू जो अदर काम हुए थे, खाना बनाना या मतलब ये सब जैसी रसोईया, बाल काटने वाले, ये जो होते थे ना, तो गैर लड़ाकू लोगों में इसे सम्मिलित करते थे, ना कि लड़ाकू। और इनका अनुपात बढ़ा दिया गया था, क्योंकि जो ये आपको मुंबई वाला जो बंगाल वाला क्षेत्र था, इसमें पहले बहुत कम इसका यूरोपियों का हुआ करता था, तो उसके बाद क्या किया था, वन बाई टू अनुपात कर दिया था, मतलब एक यूरोपीय होगा तो दो इंडियन होंगे, ठीक है, इनकी बढ़ा दी गई थी। और जो बॉम्बे और मद्रास वाला क्षेत्र था, इसमें दो अनुपात पाँच का कर दिया गया था, ठीक है। तो ये हमारे जो है एक और दो स्टेटमेंट सही हो जाते हैं, तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही है इसमें। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 93, इसमें अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि इसे स्वामी सहजानंद की अध्यक्षता में लखनऊ में स्थापित किया गया था। सेकेंड है जवाहरलाल नेहरू, इंदुलाल याज्ञिक और जयप्रकाश नारायण इसके जो अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के संबद्ध थे। और थर्ड है कि ए आई के सी के किसान घोषणा पत्र ने कांग्रेस द्वारा उसके फैजपुर अधिवेशन में अपनाए जाने अपनाए गए कृषि कार्यक्रमों को प्रभावित किया था। तो देखो थर्ड वाला स्टेटमेंट तो हमारा सही है, जो फैजपुर का जो हुआ था इसमें जो जवाहरलाल नेहरू इसकी अध्यक्षता कर रहे थे और इसमें किसानों की बात की थी, ये घोषणा पत्र को अपना लिया गया था। और थर्ड वाला सेकंड भी सही है और फर्स्ट भी सही है, क्योंकि नहीं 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 फर्स्ट नहीं चाहिए, सॉरी जो जवाहरलाल नेहरू, इंदुलाल याज्ञिक और जयप्रकाश ये तो संबंधित थे, जो ऑल ऑल इंडिया किसान जो कांग्रेस थी इससे संबंधित थे। और फर्स्ट में सहजानंद सरस्वती इसकी लखनऊ में इसकी स्थापित किया था, तो ये भी सही है, सही है ये मतलब तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही है, क्योंकि वे अध्यक्ष थे सहजानंद सरस्वती इसके। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ जो देखने को मिली थी, इसकी स्थापना 1936 में की गई थी, ठीक है। और 1937 वाला जो हुआ था ये फैजपुर वाला जो अधिवेशन, इसमें किसान घोषणा पत्र को जो स्वीकार किया गया था कांग्रेस के द्वारा। तो हमारे तीनों स्टेटमेंट सही हैं, डी वाला ऑप्शन सही हो जाता है इसका, ठीक है। नेक्स्ट है कि सैयद अहमद खान ने के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि उन्होंने 1875 में अलीगढ़ में मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की थी। सेकेंड है उन्होंने रोजगार पर्याप्त प्रतिनिधित्व प्राप्त करने हेतु तो मुसलमानों के लिए राजनीतिक गतिविधियों की सहभागिता को प्रोत्साहित किया था। सेकेंड थर्ड है कि वह कुरान को अंतिम सत्ता के रूप में वर्णित करते थे और उसकी शाब्दिक व्याख्या की मांग करते थे। तो ये देखो इन्होंने ये तो जो अंतिम सत्ता के रूप में कुरान को स्वीकार किया था, लेकिन उसकी जो व्याख्या थी उसकी व्याख्या जो जो पश्चिमी शिक्षा की वैज्ञानिक पद्धति उसके आधार पर करने की बात करते थे ये, ठीक है।
और ये सेकेंड तो हमारा गलत हो गया और सेकेंड भी हमारा गलत है क्योंकि उन्होंने रोजगार के प्रतिनिधित्व के बारे में जो मुसलमानों की राजनीतिक गतिविधियों की सहभागिता को प्रोत्साहित, तो राजनीतिक गतिविधियों में इन्होंने सहभागिता के लिए प्रोत्साहन नहीं किया था, उसका विरोध किया था इन्होंने, ठीक है। तो ये भी हमारा गलत है। फर्स्ट वाला सही है क्योंकि जो है अठारह सौ पचहत्तर में अलीगढ़ में मोमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की बात की थी, मतलब की थी इन्होंने, और इसके बाद यही अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय आगे चलकर बना, ठीक है। तो हमारा जो है फर्स्ट वाला स्टेटमेंट केवल इसमें सही हो जाता है और सेकंड थर्ड दोनों गलत हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फाइव, इसमें निम्नलिखित में से अंग्रेज़ों की आर्थिक नीतियों के परिणाम क्या थे, मतलब क्या बताना है। तो शहरी हस्तशिल्प उद्योग का विकास, बागान उद्योगों का विकास और पुराने जमींदारों की समाप्ति और जमी, नए जमींदारों का उदय। तो ये सही स्टेटमेंट है क्योंकि पुराने जमींदार जो थे वो मतलब थोड़ा सा भावुक हो जाते थे किसानों को लेकर, क्योंकि वही क्षेत्र के होते थे, तो ये उनकी मतलब वो टैक्स कलेक्ट नहीं कर पाते थे किसानों से। जो अगर कुछ कोई गरीब किसान है तो उन जमींदारों से ये लोग क्या करते थे, नए जमींदारों को ये मतलब दे दिया करते थे। जो मतलब गांव से बाहर के ज़मींदार हुआ करते थे उन्हें जो शहरी क्षेत्र के होते थे वो लोग भी बाद में पार्टिसिपेट करने लगे थे क्योंकि प्रॉफिट बहुत ज़्यादा था, तो उनको जो है ये मतलब ज़मींदारी दिया करते थे। तो ये, ये तो हमारा स्टेटमेंट सही है। और बागानों के उद्योगों का विकास हुआ क्योंकि जैसे रबड़, कहवा, काफ़ी और ये मतलब जो चीज़ें थी सारी इसमें जो है इसमें बढ़ावा बढ़ावा इनको दिया था क्योंकि इसका जो है आपका जो यूरोपीय मार्केट था वहाँ इसकी ज़्यादा मतलब डिमांड थी, तो उसी को जो है इन्हें पूरा करने के लिए इसका जो है प्रोत्साहन किया था, ठीक है। नील था, चाय था, कॉफ़ी थी, ठीक है। लेकिन तो ये हमारा स्टेटमेंट जो है सही हो जाता है। लेकिन ये फर्स्ट वाला जो हस्तशिल्प, जो शहरी हस्तशिल्प उद्योग, तो ये इसका जो विनाश हो गया था, मतलब ख़त्म हो गया था पूरी तरीके से, क्योंकि ये क्या करते थे जो वहाँ का जो मशीनों से द्वारा बनाए गए ये हस्तशिल्प के जो जैसे हम लोग इंडिया में अपने हाथों से बनाते थे, छोटे छोटे उद्योग थे, तो हमारी लागत ज़्यादा आती थी। लेकिन ये क्या करते थे ब्रिटिश से मतलब ब्रिटेन से लाकर वहाँ से जो मशीनों के तैयार माल होते थे उसको ले आते थे, कपड़ा वपड़ा जैसे नहीं है, तो ये क्या करते थे वो सस्ते दामों में बेचते थे। तो ये हमारा शहरी जो है हस्तशिल्प शहरी और ग्रामीण दोनों समाप्त हो गया था लगभग, ठीक है। तो ये हमारा स्टेटमेंट जो है सही हो गया, दो और तीन, तो दो और तीन बी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि नाइन्टी सिक्स इसमें कहा गया है कि राष्ट्रीय योजना समिति जो उन्नीस सौ अड़तीस में आई थी, इसके संदर्भ में बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है कि यह समिति जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में स्थापित की गई थी। सेकेंड है इसे सार्वजनिक क्षेत्र जो था उसको समर्थित समर्थित औद्योगिकरण का समर्थन किया था। थर्ड है इसने पारंपरिक उद्योगों के विकास को प्रोत्साहित किया था, जबकि ऑटोमोबाइल जैसे आधुनिक क्षेत्रों पर ध्यान नहीं दिया था। तो एक गलत स्टेटमेंट है क्योंकि ऑटोमोबाइल और जो आधुनिक क्षेत्र के जो उद्योग थे उन पर ज़्यादा ध्यान दिया था, ना कि परंपरागत पर, ठीक है। और ये सेकेंड वाला जो सार्वजनिक क्षेत्र में जो औद्योगिकरण का समर्थन किया था, ये भी हमारा जो स्टेटमेंट की बात करें तो ये हमारा सही हो जाता है, ठीक है। और इसके साथ साथ पहला भी स्टेटमेंट सही है क्योंकि जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में मतलब इसको स्थापित किया गया था इस समिति को, जो राष्ट्रीय योजना समिति थी। तो इसके बारे में ये अगर हम बात करें तो हमारा स्टेटमेंट सही हो जाता है एक और दो, ठीक है। तो एक और दो हमारा स्टेटमेंट इसमें सही हो जाता है, कौन सा है, हाँ डी ऑप्शन, ठीक है, डी वाला हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि नाइन्टी सेवन इसमें कहा गया कि सुरेंद्र बनर्जी और अन्य उत्तरदायी उदारवादियों द्वारा कांग्रेस की सदस्यता का त्याग और इंडियन लिबरल एसोसिएशन का गठन करने के क्या कारण थे। तो फर्स्ट है कि मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों की स्वीकृति पर असहमति और असहयोग आंदोलन की आकस्मिक वापसी का असंतोष और कांग्रेस के अध्यक्ष पद के लिए संघर्ष और कांग्रेस लीग समझौता संबंध में असंतोष। तो देखो ये ए वाला ऑप्शन था, मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड जो आया था उन्नीस सौ उन्नीस वाला, ठीक है, वो जो रिफॉर्म आया था उसी के बारे में ये मतलब सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो है इसके पक्ष में थे, लेकिन जो है कांग्रेस इसके पक्ष में नहीं थी, इसीलिए ये मतलब अलग हो गए थे और इन्होंने इंडियन लिबरल एसोसिएशन का गठन किया था उन्नीस सौ बीस में। तो ये हमारा ए वाला ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी वन, इसमें गुरुवायूर सत्याग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि यह केरल प्रांतीय कांग्रेस समिति द्वारा आरंभ किया गया था। सेकेंड है इसका उद्देश्य उच्च करों की मांग के कारण जमींदारों के प्रति किसानों के असंतोष, जो आ, किसानों में जो असंतोष था का समाधान करना था। तो इसके बारे में जो बात की जा रही है, तो देखो सेकेंड वाला जो स्टेटमेंट है ये हमारा गलत हो जाता है, क्योंकि इसमें जो है कहा गया था जो ये आ, ऐसा कोई किसानों के लिए ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं था, क्योंकि इसमें जो जो देखने निचली जातियाँ थी, ठीक है, उनको मंदिर में प्रवेश नहीं करने और पूजा करने नहीं दिया जाता था, ठीक है। तो उसी के संबंध में ये मतलब सत्याग्रह हुआ था ये वाला, ठीक है। ये गुरु थे, गुरु वयूर थे, उन्हीं के विरुद्ध ये मतलब किया गया था। ये कृष्ण मंदिर जो था उसमें प्रवेश नहीं दिया जाता था, इसीलिए ये किया गया था। और ये केरल प्रांतीय कांग्रेस समिति का आरंभ किया गया था इसके संबंध में। तो हमारा फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है, सेकेंड गलत हो जाता है, तो ये ऑप्शन हमारा सही है। नेक्स्ट है नाइन्टी नाइन, इसमें कहा गया है कि ब्रिटिश शासन के दौरान किए गए शैक्षिक सुधारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि अंग्रेजों द्वारा किए गए शैक्षिक सुधारों के कारण बीसवीं शताब्दी के आरंभ में साक्षरता दर बढ़कर बीस प्रतिशत हो गई थी। तो सेकेंड है कि जनसंख्या के पाश्चात्य विचारों के प्रसार हेतु बालिका शिक्षा पर विशेष बल दिया गया था। थर्ड है सरकार द्वारा मुख्यतः प्रशासन की लागत कम करने के लिए शैक्षिक क्षेत्र में प्रयास किए गए थे। तो देखो ये बालिकाओं के बारे बारे में जो बात की गई तो ये गलत है, ऐसा कोई नहीं है, क्योंकि ऐसा कोई पार्टिसिपेशन इनका देखने को मिला नहीं था और ना ही इनके लिए कोई विशेष प्रोविज़न किया गया था। क्योंकि अगर बालिका शिक्षा यानी महिला शिक्षा की बात करें तो उस समय केवल दो परसेंट थी। और ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट भी गलत है, क्योंकि इसमें जो अभी तक जो है जो बीसवीं शताब्दी के आरंभ तक देखने को मिला था तो बारह परसेंट लोग शिक्षित थे इंडिया में, जो कि बहुत ही कम थे, ठीक है। तो ये भी मतलब गलत स्टेटमेंट है। और मुख्यतः प्रशासन की लागत में शैक्षिक के लिए प्रयास किए गए थे, तो जो इसके बारे में बात करता है प्रयास के बारे में, तो ये वाला तो हमारा जो है स्टेटमेंट ये वाला जो हमारा थर्ड वाला स्टेटमेंट है ये तो हमारा सही हो जाता था, क्योंकि प्रशासन की जो कम लागत के कारण शैक्षिक शिक्षा के अनेक प्रयास किए गए थे, मतलब पैसा ज़्यादा नहीं लगाया गया था, बस ऐसे ही कह दिया गया था। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट तो सही नहीं है, तो फर्स्ट एंड सेकेंड गलत हैं, तो हमारा ऑप्शन सही हो जाता है सी वाला, ठीक है। गलत पूछा गया तो हमारा सी वाला। गाइस इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि गलत, देखो स्टेटमेंट पढ़ते पढ़ते हम लोग भूल जाते हैं ना कि गलत पूछा गया है सही पूछा गया है, तो इन चीज़ों का आप लोगों को विशेष ध्यान रखना है, ठीक है। वरना इजीली हमारा जो है देखो 1.33 मार्क्स तो जाएगा ही जाएगा, उसके साथ साथ इसका जो माइनस मार्किंग होता है वो भी जाएगा, लगभग वन एट के करीब तुम्हारा मार्क्स चला जाता है। तो इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है जो, और सही क्वेश्चन जब गलत होता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो इन चीज़ों को आप लोगों को विशेष ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस के गठन के लिए सुरक्षा वॉल्व सिद्धांत का सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है। तो फर्स्ट है कि इसका गठन बुर्जुआ नेता नेताओं ने जमींदारों के हितों की रक्षा के लिए किया था, ठीक है। सेकेंड है इसका गठन अंग्रेजों द्वारा भारतीयों में बढ़ते असंतोष को कम करने हेतु मंच प्रदान करने के लिए किया गया था। सी है कि इसका गठन प्रारंभिक राष्ट्रवादियों द्वारा किए गए राजनीतिक कार्यों के स्वाभाविक चरम परिणति परिणति थी। और डी ऑप्शन है कि इसका गठन भारतीय समाज में सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक सुधारों को बढ़ावा देने के लिए किया गया था। तो देखो इसका बी ऑप्शन सही है, क्योंकि जो है इसका गठन अंग्रेजों के द्वारा भारतीयों को में बढ़ते असंतोष को कम करने हेतु मंच प्रदान करने के लिए किया गया था, ठीक है। जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का सुरक्षा वॉल सिद्धांत था, इसके अंतर्गत इसका वर्णन करता है। तो हमारा ये जो है स्टेटमेंट बी सही हो गया, बी वाला ऑप्शन, ठीक है। तो हमने यहाँ हंड्रेड क्वेश्चन अपने पूरे कर लिए हैं, और वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें गाइज। और लाइक तो बिल्कुल करना ही, लाइक करके तो बिल्कुल जाना ही है अगर वीडियो पसंद आ रहा है, ठीक है। और अपने दोस्तों को शेयर करना है। इसके साथ साथ अगर जिसने भी इसे जो इसको सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले और उसके बेल आइकन पे प्रेस कर ले, क्योंकि मैंने कल इसका एनालिसिस किया था तो उसमें लगभग सत्तर परसेंट लोग अनसब्सक्राइब लोग देख रहे हैं। तो ये भाई आप लोग क्यों ऐसा कर रहे हैं, थोड़ा सा मतलब देखिए, थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए, ठीक है। सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, नया चैनल है, थोड़ा सा मतलब सपोर्ट कीजिए तो आगे चीज़ें और अच्छी आएंगी और चीज़ें मैं लेके आऊँगा, ठीक है। तो आप लोग जो है इसको एंजॉय कर सकते हैं, और पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। तो आज के लिए इतना ही, और अपनी जो अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।